हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली असेसमेंट वर्कशीट नंबर 10 करेंगे, जो कि class7 की है और सब्जेक्ट है सोशल साइंस। ये वर्कशीट 28 दिसंबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की असेसमेंट वर्कशीट। एक पैराग्राफ दिया गया है और उससे रिलेटेड 4 क्वेश्चंस दिए गए हैं। तो आइए आज हम सिर्फ पैराग्राफ को रीड करेंगे, क्योंकि हमने जब वर्कशीट करी थी तो उनको अच्छे से समझ लिया था। Islam propagate strict monotheism and the submission of one god. During the 18th and 19th century, religion scholars developed different aspects of the holy law Shia theology of Islam. While the religion of the Islam gradually become more complex, Sufis Muslim mystics provide in the additional dimension of the favor of the more personal devotion of the God. The Sufi often reject the elaborate rituals and go to the behavior demand by Muslim religion scholars. देखो क्या कहा जा रहा है, हम पढ़ चुके हैं इसको कि जब सूफी और इस्लाम की स्टार्टिंग तो सेम सेम हुई, दोनों ने सेम बात को फॉलो किया, लेकिन जो मुस्लिम्स के रूल्स थे वो क्या होने लगे, ज़्यादा ही कॉम्प्लेक्स होने लगे। इसलिए सूफी ने क्या किया कि भाई हम भगवान को तो मानेंगे, लेकिन इतना स्ट्रॉन्ग रूल होना ज़रूरी नहीं है। उन्होंने एज ए पर्सन, इंसान को उन्होंने वैल्यू दी और उसके अकॉर्डिंग उन्होंने क्या कहा, रूल्स को बनाया और इस तरह से दोनों अलग हो गए। They sought union of the God such as lover seek his beyond with the discretion in the world. Among the great Sufis Central Asia were the Ghazali, Rumi and the Sadi. They developed elaborate method of the training using zikr, chatting and name secret formula, competition, saga, singing, raqs, dancing, discussion of the parables, breath control, etc. under the guidance of a master और पीर। पीर के अंडर में उन्होंने अलग-अलग काम किए, जैसे कि ब्रेथ कंट्रोल करना, नेम लेना, भगवान का नाम जपना, डांसिंग करना, सिंगिंग करना। The emerge in the silsila of spiritual genealogy of the Sufi teachers, each following a slightly different method to the instruction and rituals practices. तो ये हम पहले भी समझ चुके हैं, इसलिए हमने इसको फटाफट रीड कर लिया। अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। देखो क्वेश्चन नंबर 1 में क्या कहा गया, सिलसिला इज, क्या है सिलसिला? आंसर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, a spiritual genealogy of the Sufi teachers. B answer यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड में देखिए, the Sufi develop elaborate method to the training under the guidance of, किसके गाइडेंस में किया गया था? अभी हमने पढ़ा सी पीर, यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, which of the following was not among the great Sufis of the central India? कौन सेंट्रल इंडिया के जो सूफीज नहीं है, ग्रेट सूफीज नहीं है? तो देखो गजाली, सादी एंड रूमी है, बाबा फरीद। डी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर, जिक्र मीन, जिक्र का मीनिंग क्या है? सिंगिंग, डांसिंग और ब्रेथ कंट्रोल नहीं है, क्या हो जाएगा? चीटिंग इन द नेम, भगवान का नाम जपना। तो सी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर। देखो क्या कहा गया है, Who wrote Ramcharitmanas and which language in written? तो आइए देखते हैं आंसर नंबर 5।
तो देखिए फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर होगा हु रोट, तो क्या आ जाएगा तुलसीदास। तो हम लिखेंगे तुलसीदास रोट रामचरितमानस एंड इन कौन सी लैंग्वेज में, विच की जगह हम लिख देंगे अवधी लैंग्वेज, तो यहाँ पर लिख देंगे अवधी लैंग्वेज। तो बहुत आसान था इसलिए हमने यहीं पे करा दिया। Tulsidas wrote Ramcharitmanas in Awadhi language it is written. ठीक है, ये हो जाएगा हमारा फिफ्थ क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, name any two composition of Surdas. Surdas के दो कंपोजिशंस के नाम लिखने हैं। तो आइए करते हैं आंसर नंबर सिक्स। तो देखिए आंसर नंबर सिक्स क्या हो जाएगा, सूरदास की हमें कंपोजिशन बतानी थी, सूरसागर, सूरसावली एंड सत्या लहरी। ये हो जाएंगे आंसर नंबर सिक्स का क्वेश्चन। यहीं से हमने आपकी लास्ट वर्कशीट से ही आंसर लिए हैं सारे, सूरसागर, सूरसावली एंड सत्या लहरी। अब देखते हैं नेक्स्ट आंसर। नेक्स्ट देखिए question number seven, what is mean by hospice. Hospice क्या है, तो आइए देखते हैं इसका आंसर। तो देखते हैं answer number seven, hospice, house of the rest of travellers specially kept by the religion order, the Sufi master held their assemblies. तो देखो उसने क्या पूछा है, हॉस्पिस क्या है, तो देखो the house of the rest of travellers specially one kept by the religion order, the Sufi master held their assemblies. तो ये हो जाएगा आंसर नंबर सेवन। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट में क्या कहा गया है। Question number eight, what are the practices belief followed by the Nampanthi Siddhas and yogis. तो आइए करते हैं क्वेश्चन नंबर एट का आंसर। तो अब देखते हैं answer number eight, Nampanthi Siddhas and yogis criticise the ritual and other accepted. यहां से देखो, यहां से आंसर आ जाएगा, थ्री पॉइंट्स आ जाएंगे इसके, तो ये थ्री पॉइंट्स लिखने हैं। They criticise the ritual and other accept of the conventional reason and the social order using simple and logical argument. They advocate rumination of the world. To them, the path of the salvation by meditation on the formless ultimate reality and the realization of own one with it. तो ये देखो, ये आंसर हो जाएंगे आपका क्वेश्चन नंबर एट का आंसर। ये तीनों पॉइंट यहाँ पर आपको लिखने होंगे। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर नाइन में देखेंगे क्या कहा गया है, Mirabai reject the rigidity of the caste system, explain. Mirabai ने किस तरह से जो अपना कास्ट सिस्टम को रिजेक्ट किया था उसके बारे में आपको बताना है। तो आइए देखते हैं आंसर नंबर नाइन। तो देखिए आंसर नंबर नाइन में आप लिखेंगे Meera was Mirabai was a Rajput girl, she was devoted to Krishna, there are expression to devotion of her rhymes, her song also openly challenge her norm of the upper caste. क्या किया था उनके सॉन्ग्स ने अपर मतलब ओपनली चैलेंज किया था अपर कास्ट को, become popular with the message of Rajasthan and Gujarat. जो क्या हुआ था बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुए थे मास और उन्होंने बहुत ज़्यादा मैसेज दिया था कहाँ, गुजरात और राजस्थान में बहुत ज़्यादा वो लोकप्रिय हुए थे। तो यहाँ से ज़्यादा आपको डिटेल में नहीं लिखना है, इतना ही यहाँ पर आंसर जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अब देखते हैं लास्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर टेन देखो क्या कहा गया है, क्या कहा गया है यहाँ पे, give the name of the sant of Maharashtra. जो महाराष्ट्र के संत हैं उनके बारे में नाम बताने हैं उनके, व्हाट their thought, उनकी थॉट क्या थी। क्वेश्चन फोर मार्क्स का है तो थोड़ा सा लेंथी होगा, ये जो क्वेश्चन थे थ्री थ्री मार्क्स के थे इसीलिए थोड़े से लेंथी थे। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर।
तो अब देखते हैं आंसर नंबर 10। फर्स्ट आपको क्या करना है, द संत ऑफ महाराष्ट्र के नेम लिखने हैं। फेमस संत दयाशंकर, ज्ञानेश्वर, नामदेव, एकनाथ, तुकाराम, सुखीबाई एंड चोकोमाला, ये सारे क्या हो जाएंगे, नेम हो जाएंगे। तो फर्स्ट पार्ट में तो आपका ये आंसर हो जाएगा। उसके बाद उनके विचार हमें लिखने थे, तो यहाँ पे 3 पॉइंट्स दिए गए हैं। The sant poet rejected all form of ritualism, outward display of the piety and the so, uh, social difference based on the earth, based on the birth के बेस पे जो डिफ्रेंसिएशन किया जाता है उसको उन्होंने क्या नकार दिया था। They even rejected the idea of remuneration, prefer to the live with their families, earning their livelihood like to other person while humbly saving follow of human being in use. उन्होंने क्या, उन्होंने जैसे कि त्याग करने को उन्होंने कहा था त्याग करना जरूरी नहीं, आप अपनी फैमिली के साथ भी रहकर क्या कर सकते हो, भगवान की प्राप्ति आपको हो सकती है। A new humanist idea emerge as the instant to bhakti lay in the sharing of other pain. जब आप दूसरों के पेन को समझोगे तभी क्या है आपको जो भक्ति आ, आ, हम कहेंगे जो एक्चुअल में जो भक्ति है वो यही होगी। तो ये हो जाएगा आंसर नंबर 3। इसमें ये तीनों पॉइंट लिखने हैं और ये नाम लिखने हैं। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। वर्कशीट को, असेसमेंट वर्कशीट को कंप्लीट करके अपने टीचर को जरूर चेक करवाइए और प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you guys.